दोस्तों, आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत है। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं टॉप 33 GK के संभावित प्रश्न की एक और नई वीडियो। दोस्तों, ये सभी प्रश्न अभी तक SSC GD में पूछे गए प्रश्नों पर आधारित रहेंगे, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। और इसमें दोस्तों हर Topic से मैंने क्वेश्चन लिया है, यानी कि अगर आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते हैं और कम से कम दोस्तों 25 क्वेश्चन सही कर देते हैं तो आपका स्कोर एग्जाम में बहुत ही अच्छा होने वाला है। और दोस्तों एक और चीज़ बताइएगा, एसएससी एमटीएस हवलदार का किस किस बच्चे ने फॉर्म भरा है नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं हर एक बच्चे के कमेंट को पढ़ूंगा। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए आरक्षण का प्रावधान है? देखिए आप लोगों को हर एक क्वेश्चन का आंसर अटेम्प्ट करना है और कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताना है। देखिए पहले क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा अनुच्छेद 335 में, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ये question very very important mark कर लेना, एग्जाम में जरूर पूछा जा सकता है। दोस्तों दूसरा क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकारों की सूची से हटाकर कानूनी अधिकार का दर्जा प्रदान किया गया है। देखिए दूसरे क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा चवालीसवें संविधान संशोधन जो कि 1978 में हुआ था, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। देखिए तीसरा क्वेश्चन आता है, काठी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? मेरे प्यारे दोस्तों काठी किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो राइट आंसर रहेगा पश्चिम बंगाल का, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। देखिए चौथा क्वेश्चन आता है, पपेटी किसका त्योहार है? मेरे प्यारे दोस्तों पपेटी किस राज्य का त्योहार, सॉरी किसका त्योहार है? तो ये दोस्तों पारसियों का त्योहार है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। पांचवा क्वेश्चन आता है, भारत की पंचवर्षीय योजनाओं को अंतिम स्वीकृति कौन देता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों पांचवें क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा राष्ट्रीय विकास परिषद, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। मेरे प्यारे दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक Only Top Study App को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट से डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको YouTube free PDF, daily current affair PDF, topic wise PDF, सारी PDF मिल जाती है। और दोस्तों कुछ और नई चीज़ें भी आने वाली है, जैसे क्विज हो गया, सिलेबस और Topic वाइज Videos और पेड क्लासेस, ये सारी चीज़ें आपको धीरे-धीरे मिल जाएगी। अभी आपको यूट्यूब की कोई भी वीडियो की PDF लेनी है तो आप ऐप पे जाइएगा, यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जाके आप PDF ले सकते हैं। साथ ही साथ डेली Current Affairs की PDF दोस्तों Current Affairs वाले सेक्शन में ले सकते हैं। देखिए अभी तक मेरे प्यारे दोस्तों 6000 क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, अगर आप इसको परचेज करना चाहते हैं तो इसके 150 रुपीज़ में आप पूरी PDF को परचेज कर सकते हैं। और इस PDF को पढ़ने के बाद में आपको कोई दूसरी PDF पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस PDF में मैंने History, Geography, Polity, Economics, Physics, Chemistry, Biology, Current Affair, Computer, static GK सभी कुछ को कवर किया है। इस PDF को आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से भी परचेज कर सकते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6 है, महाराष्ट्र में आर्य महिला समाज की स्थापना किसने की थी?
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा पंडित रामाबाई, यानी कि C is the right answer. Question number seven है, भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है? देखिए मैंने हर टॉपिक से क्वेश्चन लिया दोस्तों, जिस जिस टॉपिक से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं क्वेश्चन उनसे सबसे एक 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 दो दो प्रश्न लिया है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त रहेगी। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा हुगली, यानी कि C is the right answer. देखिए अगला क्वेश्चन आता है, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का आकलन किसने किया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा दादा भाई नौरोजी ने, यानी कि B is the right answer. अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, सकल घरेलू उत्पाद डिफ्लेट यानी कि डिफ्लेटर शब्द, जीडीपी डिफ्लेटर शब्द निम्न में से किसके मध्य अनुपात है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा नॉमिनल जीडीपी और वास्तविक जीडीपी, यानी कि राइट आंसर is B, ये आपको याद रखना है। दसवां क्वेश्चन है, सोडियम की परमाणु संख्या। मेरे प्यारे दोस्तों सोडियम की परमाणु संख्या कितनी है? तो राइट आंसर रहेगा 11, तो D is the right answer. दोस्तों ग्यारहवां क्वेश्चन है, लुसाई जनजाति निवास करती है। देखिए लुसाई जनजाति मेरे प्यारे दोस्तों निवास करती है मिजोरम में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का सही आंसर। बारहवां क्वेश्चन है, मेवाड़ के किस राज्य को 1527 में खानवा के युद्ध में बाबर ने हराया था? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल सही राणा सांगा, यानी कि D is the right answer, ये आपको याद रखना है। तेरहवां क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह को किस नाम से जाना जाता है? मेरे प्यारे दोस्तों मिल्खा सिंह को किस नाम से जाना जाता है? तो राइट आंसर रहेगा द फ्लाइंग सिख, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 है, वर्तमान में भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों 106, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 15 है, ग्रैंड प्रिक्स का संबंध किस खेल से है? मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा एफ वन रेस से, यानी कि A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, मौलिक कर्तव्यों को संविधान में किस वर्ष अतः स्थापित किया गया था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1976 में, तो C is the right answer. Question number 17 है, भारत के नए उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं?
दोस्तों भारत के नए उपचुनाव आयुक्त बने हैं अजय भादु, यानी कि राइट आंसर is सी, ये आपको याद रखना है भाई। सेशन अच्छा लग रहा है तो लाइक भी कर देना। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर के नए महानिदेशक कौन बने हैं? मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा राजीव बहल, यानी कि B is the right answer, यह आपको याद रखना है भाई। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के बुजुर्ग किसानों तक आर्थिक मदद पहुंचाने के लिए केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना को किस वर्ष शुरू किया था? देखिए योजनाएं बहुत पूछी जा रही हैं और ये वाली दोस्तों इंपॉर्टेंट योजना है, तो याद रख लेना इस क्वेश्चन को, जरूर एग्जाम में आ सकता है। 12 सितंबर 2019 को दोस्तों ये योजना लॉन्च की गई थी, तो राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, महावीर की माता कौन थी? मेरे प्यारे दोस्तों महावीर की माता कौन थी? तो राइट आंसर is Trishala, यानी कि C is the right answer. इक्कीसवां क्वेश्चन है, दिल्ली सल्तनत शासित हुआ था कुल। दोस्तों राइट आंसर रहेगा पांच राजवंशों द्वारा, और दिल्ली सल्तनत पर एक अलग से वीडियो बना रखी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो देख लेना दोस्तों जाके। आपको कोई भी वीडियो देखनी होती है तो यूट्यूब पर सर्च किया करें, जैसे आपको देखना है दिल्ली सल्तनत, तो दिल्ली सल्तनत बाई Only Top Study, आपको सिर्फ इतना सर्च करना है, वीडियो मिल जाएगी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से। बाईसवां क्वेश्चन है, चिलियानवाला युद्ध कब हुआ था? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो 1849 में, तो A is the right answer, यह आपको याद रखना है। दोस्तों ये हुआ था ईस्ट इंडिया कंपनी और सिखों के बीच में, ये भी आपको याद रखना है। इसमें दोस्तों ईस्ट इंडिया कंपनी की विजय हुई थी। भारत के कितने राज्य नेपाल की सीमा से लगते हैं? दोस्तों राइट आंसर रहेगा पांच राज्य दोस्तों लगते हैं, यानी कि C is the right answer. Next question आता है, अंडमान निकोबार के उपराज्यपाल यानी कि लेफ्टिनेंट गवर्नर का क्या नाम है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा देवेंद्र कुमार जोशी, यानी कि ऑप्शन दोस्तों डी राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन है, भारत के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री और रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया है दोस्तों, यहाँ पर राइट आंसर आपका हो जाएगा मनसुख मांडविया, यानी कि राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। भारतीय अंडर 18 महिला टीम ने एशिया रग्बी सेवेंस चैंपियनशिप 2022 में कौन सा पदक जीता है? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रजत पदक जीता है, यानी कि बी राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के राज्यपाल का क्या नाम है? तो मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? कलराज मिश्रा, यानी कि D is the right answer.
अगला क्वेश्चन आता है, किस वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम ब्लैक होल के बारे में बताया था? दोस्तों राइट आंसर रहेगा एस चंद्रशेखर, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, पांच सौ रुपए के नए नोट पर पीछे की ओर किसकी आकृति बनी हुई है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा लाल किला, यानी कि A is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, निम्न में से कौन अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल के रूप में कार्यरत थे? दोस्तों राइट आंसर रहेगा लॉर्ड कनिंग, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अर्थ ओवर डे कब मनाया जाता है? मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर रहेगा 26 मार्च को, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर 32 है, जनगणना 2011 के अनुसार किस संघ शासित प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा लक्षद्वीप की, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, बाबा बालकनाथ मंदिर कहाँ स्थित है? बाबा बालकनाथ सॉरी नाथ मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, हिमाचल प्रदेश में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। तो अब एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूं जिसका आंसर सभी को कमेंट बॉक्स में बताना है। दोस्तों क्वेश्चन है, मिल्खा सिंह को किस नाम से जाना जाता है? फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों ये भी जरूर बताएगा कि 33 क्वेश्चन में से 25 सही करने वाले कितने सारे स्टूडेंट हैं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों, 25 आप लोगों में से कितने स्टूडेंट ने सही किए हैं। और जिनका स्कोर 25 से कम है अब वो सुन लीजिए उनको क्या करना है आगे। देखिए सबसे पहले ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और ऐप को डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों इस यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को 1000 दोस्तों क्वेश्चन की एक फ्री PDF मिलेगी। उस PDF को डाउनलोड करना, उसमें दोस्तों सारे क्वेश्चंस अभी तक जितने पूछे गए हैं ना SSC GD exam में, और साथ ही साथ उसके साथ एक्स्ट्रा फैक्ट भी हैं। अगर आप उस PDF को पढ़ के जाते हैं तो 8 से 10 नंबर दोस्तों आप इस केवल PDF से लेके आ सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही एग्जाम ओरिएंटेड बनाई गई है और इसमें आपको सारी चीज़ें मिल जाती है। डेली Current Affairs यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और बाकी की PDF भी दोस्तों आपको यूट्यूब फ्री PDF वाले सेक्शन में मिल जाएगी। ऐप अच्छा लगे तो 5 स्टार की रेटिंग करना मत भूलिएगा। आप लोगों के लिए दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट इतनी सारी चीज़ें मैं इसीलिए प्रोवाइड करा पा रहा हूँ क्योंकि आपका सपोर्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अगर आपको मास्टर PDF परचेज करनी है तो 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF दोस्तों वन फिफ्टी रुपीज़ में आप परचेज कर सकते हैं। इस PDF में आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे, History, Geography, Polity, Economics, Physics, Chemistry, Biology, Current Affair, Computer, static, GK। और ये हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से आप परचेज कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।